असलाम लेकूँ आज मैं आप लोग को बताऊंगी डोकला बनाने की रेसिपी यह बहुत ही सॉफ्ट बनते आप इस रेसिपी को जरूर ट्राइ करें सबसे पहले डोकला बनाने के लिए मैंने एक बरतन में 200 ग्राम बेसन लिया है चाय वाले कप से आप 2 कप ले ले अब हम इस करेंगे एक चंबच के करीब नीबू का रस इन सम चीजों को डालने के बाद आप इसे अच्छे से मेक्स कर ले और इसमें हलका गुनगुना पानी डालके थोड़ा थोड़ा इस तरह से एक बैटर की तरह बना ले यह जादा पतला नहीं बनता है मीडियम बनता है थोड़ा चीनी है वह गल जाए मैं यहां पर एक बरतन में थोड़ा सा पानी आइड किया है और उसके उपर स्टैंड रख लिया है अब हम इसे हाई फ्लेम पर गर्म होने देंगे अब आपको जिस बरतन में ढोकले को स्टीम करना उसमें थोड़ा सा ओईल लगा ले ताकि जो हमारे दसमेट हो चुके है और चीनी भी सारी डिजॉल्व हो चुकी है अब हम इसमें फ्रूट सॉल डालेंगे यानी इनो डालेंगे इनो डालने के बाद आप इसे अच्छे से मिक्स कर ले इसे mix कर ले अब अच्छे से ताकि जो इनो है इसमें अच्छे से mix हो जाए इनो mix करने के बाद हम इसे जिस बरतर में हमें टोकले को steam करना है और जिसे हमने oil से crease किया था उसमें डाल देंगे इस steps आप फटा फट करें इस तरह से मैं इन सारे batter को उस बरतर में shift कर दूँँगी जिस पर मैं टोकले को steam करना है इसे डालने के बाद आप इसे थोड़ा सा धब दबा दे ताकि जिसके bubbles हो हट जाए अब हम इसे इस बरतर में रखेंगे इस बरतर में रखने के बाद आप इसका flame medium पर कर दे और इसे ढख दे इसे आपको 10 मिनट तक बनाना है और जब तक बना है ताकि जब तक ये steam ना हो जाए ये देखिए 10 मिनट हो चुका है हम इसे चेक करेंगे चेक करने के लिए आप इसका बरतर न हटा ले और इसके अंदर एक चमच के पीछे वाले साइड से इसे चेक करें अगर ये clearly निकल जा तो इसका मतलब ये बन चुका है और अगर ना निकले तो आप इसे थोड़ा देर और ढखके पका सकते हैं ये देखिए 10 मिनट हो चुका और मेरे ढोकले जैसे बन चुके हैं अब हम इसे निकाल लेंगे और इसका फ्लिम बंद कर देंगे इसे आप अच्छे से कपड़े की मिदद से निकाल ले और इसे थंडा होने दे जब ये थंडा हो रहा है तब तक हम में इसका तरका बना लेते है तरका बनने के लिए सबागे एक पैन लिया है मैंने टू टेवल्स stick के करीब ओयवाइल एट किया है अब हम इसमें रही आइडंड करेंगे और जब आपका गर्म हो जा तभी आप इसमें राई आड़ करें मैंने यहाँ पर हाफ टेबल स्पून के करीब राई आड़ किया है राई आड़ करने के बद आपको इसमें कड़ी पत्ता आड़ करना है इन दोनों को अच्छे से चमच कमेदर से चला ले आपको इन सब स्टेप्स को मीडियम फ्लेम पे करना है अब हम इसमें कटी हुए मिर्च आड़ करेंगे और कुछ कटी हुए नारियल आड़ करेंगे नारियल ओप्षनल है आप अगर चाहें तो इसमें आड़ करें इन सब चीजों को ऑच्छे सांधय में भूनने के बाद हम से कपे कारीब पानि आट करेंगे पानि पानि से करेंगे में अदू एक में चिनी के कारेंगे चीनी डिएप अब इससे चला पिला तर उसे धे के ढालके को निया यह बरिया शोतलों पर काना अब श् 이번에 जो चीनी है वो मेल्ट हो जाए ये देखिये चीनी हमारा मेल्ट हो चुका है अब आप इसे बंद कर ले अब हम इसे डी मोल्ड करेंगे डोकले को साइट से आप इस तरह से नायक की मदद से इसे साइट से छुड़ा ले अब आप एक बरतन ले और इसे अपसाइड डाउं कर कि थोड़ा सा हातों के मिदर से इसके बैक पे इस तरह से मारे ताकि जो हमारा डूकला है वह अच्छे से निकला है अब हम इसे कट करेंगे अब इसे अराम से कट करेंगे क्योंकि यह बहुत ही सॉफ्ट होते हैं कि इस तरह से आप इसे कट कर लें कि कट करने के पाद अब हम इसमें जो हमने तड़का बनाया था वह आड़ करेंगे अब ध्यान रखिए कि आपका तड़का थोड़ा थंड़ा हो जाए चमच की मिदद से अच्छे से आप तड़का याड़ कर दें तड़का आप अच्छे से आड़ करें ताकि जो हर डोकला का पीस से उसमें शुगर शिरप एड़ हो जाए अब हम इसके उपर कटा हुआ धनिया एड़ करेंगे इन सब चीजों को एड़ करने के बाद हमारा जो डोकला है वो रेडिये खाने के लिए आई होप आपको मेरी यह रेसिपी अच्छी लगी हो अगर आपको मेरी यह रेसिपी अच्छी लगी तो मेरे चैनल को लाइक करें शियर करें सब्सक्राइब करें जैसे कि आप देख सकते हैं यह बहुत ही सौफ्ट बनते हैं आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राइ करें अपने घर पे थैंक्स वोचिंग गुदा हाफिज